नमस्कार साथियों, आज़ाद न्यूज़ पटियाला में आप सभी का स्वागत है। आज मैं गांव डिंडोली के अंदर आया हुआ था तो मुझे पता लगा कि यहाँ पे चांदी राम जी आए हुए हैं गांव में, डिंडोली में। इनका जीवन काफ़ी संघर्षमय रहा है। आज इन्हीं से जानते हैं कि इनके जीवन में क्या क्या संघर्ष आए और यहाँ तक कैसे पहुँचे, कितनी कठिनाइयों का इनको सामना करना पड़ा। आज इनके मुख से ही सुनते हैं। तो चांदी राम जी, आज़ाद न्यूज़ पटियाला में आप सभी का स्वागत है।
नमस्कार जी।
नमस्कार। आप बताएं अपने बारे में कि आपका जीवन काफ़ी, हमने काफ़ी सुना है, काफ़ी संघर्ष में रहा है, तो आपकी कुछ पिछली ज़िंदगी के बारे में हमारे दर्शक जानना चाहेंगे।
मैं बीए फाइनल तक पढ़ा हूँ और मैं कैथल गवर्नमेंट स्कूल से लेकर और आर के एस टी कॉलेज तक गया हूँ।
जी। जी।
और आज मेरी ज़िंदगी के कई ऐसे मोड़ आए हैं जिसके अंदर मैंने बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है।
सामने देखो
पुलिस प्रशासन ने भी मेरे ऊपर कई बार दर्जनों मामले झूठे लगाए, लेकिन मैं किसी भी केस में सज़ा समाप्त नहीं हुआ। एक केस में मुझे पाँच साल की सज़ा हुई थी, जिसके अंदर मैं अपनी सज़ा पूरी कर चुका हूँ और दो दर्जन से ज़्यादा मेरे ऊपर अपराध थे, जो कि दर्जनों अपराध पंजाब, हरियाणा और राजस्थान, यूपी जैसे कई स्टेटों में अपराध की।
कैसे, अगर अपराध की बात करें तो आप कैसे अपराध की दुनिया में आए?
मुझे प्रशासन ने ज़बरदस्ती फंसाया और जब भी मौका मिला सरकार ने मेरे ऊपर मुझे घेर लिया और अब भी मेरे को नजायज़ पाँच साल कटाई है, जो कि मेरे पिछले कई साल से कागज़ गुम थे और सरकार ने वो कागज़ गुम कर कर मुझे डीजी और हर कमिश्नर, जेल सुपरिटेंडेंट व पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में भी लगाया, लेकिन वो कागज़ नहीं मिले और दोबारा मेरे पर डबल सज़ा कटाई गई पाँच साल की।
तो साथियों, आप यहाँ पे देख रहे हैं इनके कोई कागज़ थे जो गुम हो गए थे, लेकिन प्रशासन द्वारा बार बार इनको पीड़ित किया गया और दोबारा इनको सज़ा भुगतनी पड़ी। तो अभी आप जो आपको गांव द्वारा पाँच साल का कार्यकाल आप सरपंची में भी रहे, सरपंच भी बनाया गया, आपने क्या क्या काम किए समाज के लिए?
मैंने गांव के अंदर चारों तरफ पानी की व्यवस्था की और शमशान भूमि बनवाई और गांव में एक स्टेडियम व गंदा नाली की निकासी दूसरे गांव में करवाई और बीपीएल के पचास प्लाट उपलब्ध करवाए और सोलह कॉलोनियाँ करवाई।
जी।
मैंने गांव में हर स्टेडियम के लिए भी बच्चों को सहयोग दिया, खिलाड़ियों को मान व सम्मान दिया, क्रिकेट का सामान, जिम व खिलाड़ियों का बार बार हौसला बुलंद करता रहा।
जी। तो आपने सुना कि साथियों के चांदी राम जी ने बहुत ही स्टेडियम के लिए, बच्चों के लिए काफ़ी योगदान किया, काफ़ी इनका सम जो सरपंची का कार्यकाल रहा, काफ़ी लोगों के। सर, ये काम आपने किए भी या कागजी कार्रवाई में ही रह गए बन के?
नहीं, मैंने प्लाट कटवाए हैं, जो प्लाटों में दो गलियां करवाई हैं, गांव में बेस्ट से ऊपर बोर लगाए हैं और मैंने अपने बीपीएल की कॉलोनियाँ करवाई हैं और जो भी मेरे ऊपर गांव ने सौंपी जिम्मेवारी मैंने उससे एक चौकीदार के रूप में बनवा कर दिखाई है।
जी।
मैं सेवा करना चाहता हूँ।
जी जी। तो चांदी राम जी वैसे सजा आप कितने साल अंदर रहे जब आप सजा काट
मैंने पहले काट चुका था, लेकिन हाई कोर्ट से मेरा एक फैसला रह गया था। मैंने उसमें पाँच साल की सज़ा थी, लेकिन दो वो मेरे ऊपर अपराध की करनाल डिस्ट्रिक्ट की थी, बुटाना थाना की, और मेरे ऊपर धारा तीन सौ बानवे थी।
किस अपराध की थी वो?
लेकिन मैंने वो सज़ा काटना के बाद भी जेल प्रशासन ने मेरे करनाल ने कागज़ खो दिए। उसके बाद मेरे पर दोबारा सज़ा कटवाई है, जो कि मैं बहुत पीड़ित था।
जी कितने बच्चे हैं आपके पास?
मेरे पे दो बच्चे हैं, एक लड़का एक लड़की है।
जी। जी। तो साथियों आप देख रहे हैं साथ में इनकी मिसिज बैठी है, इनसे जानना चाहेंगे जब सर जी मैडम जी जब अंदर थे तो आपने बच्चों को काफ़ी दिक्कत आई होगी इनका पालन पोषण करने में, तो कैसे गुजारा हुआ आपका?
नमस्कार जी। मैंने बहुत दिक्कत आई है जी, जो भी मैंने आपसे गांव से काम कराया, दिहाड़ी मजबूरी और स्कूल में भी जाती रही जी मैं।
जी।
गांव वालों को भी बढ़िया जी मेरे को सहयोग दिया, ठीक रखी मैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं आई।
तो यहाँ बहन जी का कहना है कि जब ये अंदर थे तो काफ़ी गांव वालों का भी सहयोग रहा इनका, बच्चों का पीछे से देख रहे, क्योंकि जब इंसान अंदर चला जाता है जेल में किसी कारणवश, जो भी इनका कारणवश रहा, तो काफ़ी दिक्कतें आती हैं लाइफ में। तो सर अभी सुनने में आया कि आप आगे भी क्या तैयारी चल रही है?
अगर गांव के समूह गांव के लोग मुझे कहेंगे तो मैं सरपंची पद के लिए दोबारा लड़ना चाहता हूं। अगर गांव की मेरे ऊपर नीत है तो मैं गांव के विकास के लिए अच्छे काम करूंगा, यही मेरी विनती है।
जी। तो अभी चांदी राम जी फिर से सरपंच बनने की उम्मीद में बैठे हैं कि गांव का अगर सहयोग रहा तो कौन से ऐसे मुद्दों को लेकर आप अभी इलेक्शन लड़ोगे या कौन से आपके नए कार्य जो आपके गांव में होने वाले हैं?
मेरे नई कार्य है गांव की चारों तरफ से पानी की निकासी और एक ढाबी गुजरावाली का रास्ता पक्का करवाने की और एक स्टेडियम में चारों तरफ से खिलाड़ियों का मान सम्मान व करने के लिए मैंने गांव में हर विकास की काम करूंगा।
जी। जी।
जो भी गांव का कोई भी मुद्दा होगा मैं गांव के साथ सहयोग में सहयोग मिलाकर काम करूंगा।
बहुत बहुत धन्यवाद चांदी राम जी। तो ये थे हमारे बीच में चांदी राम जी। साथियों आपने देखा काफ़ी इनका जीवन संघर्ष में रहा, इन्होंने जेल भी काटी है और अभी ये अपने घर अपने बच्चों के बीच में हैं और आगे उम्मीद करते हैं कि ये सरपंची के लिए खड़े हुए जा रहे हैं। तो हमारा शुभकामनाएं आपके साथ हैं। तो बने रहिए AZAD NEWS TV में, किसी नई पर्सनैलिटी के लिए आपको लेकर आएंगे। देखते रहिए आज़ाद न्यूज़ पटियाला। धन्यवाद साथियों। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर व लाइक करें ताकि लोगों तक इनकी आवाज़ पहुंचे कि कैसे इन्होंने अपना जीवन कष्टी से काटा और कैसे अब आगे समाज के लिए जो ये नए कार्य करना चाहते हैं। हमारी शुभकामनाएं चांदी राम जी के साथ है। धन्यवाद चांदी राम जी।